तो दोस्तों फाइनली जिसका डर था वही हुआ। जैसा कि हमने कल आप लोगों को बताया था कि Paytm Payment Bank के ban के बाद इसके स्टॉक्स पर सीधा असर देखने को मिलेगी और ऐसा ही कुछ हुआ। मार्केट खुलते ही तेरह परसेंट नीचे खुला paytm का शेयर और आपको बता दें कि अब तक जो है paytm का शेयर लिस्टिंग के बाद से सत्तर परसेंट तक गिर चुका है, यानी कि इन्वेस्टर्स के पैसे में पूरी तरह से आग लग चुकी है, उनका पैसा जो है paytm के शेयर में जल चुका है। लेकिन दोस्तों बातें यहीं ख़त्म नहीं होती है, स्टॉक्स में और भी गिरावट आपको कल देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि एक और बुरी खबर paytm के लिए आ चुकी है। यहाँ पर जो है एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो खबर है वो आग में घी डालने के बराबर है। एक तरफ तो वैसे ही Paytm Payment Bank ban को लेकर शेयर जो है काफ़ी तेज़ी से नीचे जा रहे हैं, वहीं पर दूसरी तरफ ये खबर आ रही है कि paytm के ऊपर एक बार फिर से जुर्माना लगाया जाएगा Paytm Payment Bank के ऊपर, क्योंकि इन्होंने जो यूजर्स के डाटा है उसको चाइनीज़ सर्वर पर लीक किया है। अब इसकी पूरी डिटेल्स तो अभी तक नहीं आई है कि कौन से सर्वर पर ये सेंड कर रही थी, लेकिन ऑफिशियल आ चुकी है ये जानकारी कि paytm पर एक बार फिर से जुर्माना लगना तय है। अब तो इसके शेयर जो है मुझे लगता है कि फिर कल से एक बार कल फिर से आपको देखने को मिलेगी इसमें भारी गिरावट। हालांकि स्टॉक्स जो है काफ़ी नीचे आज आ गई थी छः सौ तिरासी, और अगर हम यहाँ पे आज की बात करें तो छः सौ इकसठ रुपये जो कि आज के लो थे और सात सौ उन्नीस रुपये जो है लो हाई बनाया है स्टॉक्स ने, और फाइनली जो है स्टॉक्स बंद हुआ है अपने लो के पास ही। तो इसका सीधा मतलब है कि स्टॉक्स जो है किसी भी तरीके से ऊपर जाने के मूड में नहीं है। और आज शाम में एक और बुरी खबर आई है कि ये जो है डाटा चाइनीज सर्वर पर लीक कर रहे थे यूज़र के। paytm एप्लीकेशन की बात हम नहीं कर रहे हैं, Paytm Payment Bank की बात कर रहे हैं। और ऐसे में जो है इनके ऊपर एक बार फिर से जुर्माना लगाया जाएगा। तो हो सकता है कि यहाँ पर यहाँ से जिस प्राइस पे अभी इसके स्टॉक्स है वहाँ से आपको आठ दस परसेंट की और गिरावट आने वाले कई सेशन में, यानी कि दो तीन सेशन में ही आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप paytm शेयर होल्डर हैं तो जितना जल्दी हो सके इस शेयर से निकल लीजिए, बेहतर होगा। इतने ही पैसा किसी और अच्छे स्टॉक्स में लगाइए ताकि वो रिकवर कर दे आपके जो भी पैसे paytm ने बर्बाद कर दिए हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट थी paytm यूज़र्स के लिए और ख़ासकर paytm के शेयरधारकों के लिए कि आपके लिए अच्छी खबर नहीं है। बैक टू बैक दो बड़ी खबर आ चुकी है और वो भी बुरी खबर है कि पहले तो Paytm Payment Bank के ऊपर रोक लगा दी गई नए कस्टमर्स ऐड करने से, और वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर जो है इनके ऊपर जुर्माना लगाने की बात हो रही है। और तीसरी बड़ी बात ये बता दें आपको कि paytm के जो सीईओ हैं उनको जो है फरवरी महीने में गिरफ्तार किया गया था और उनको बेल दे दी गई थी एक कार के एक्सीडेंट वाले केस में, जो कि कल ही निकल कर सामने आया है, तो कुछ भी paytm के नज़र से सही होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। बाकी जिन लोगों ने paytm के आईपीओ में पैसा लगाया था उनका 70% पैसा तो ऑलरेडी डूब चुका है। बचे पैसे आप दूसरे शेयर में इन्वेस्ट करिए, बेहतर होगा आपके लिए। ये थी एक इंपॉर्टेंट अपडेट paytm के लिए, paytm के शेयर धारकों के लिए और खासकर उसके बैंक अकाउंट होल्डर के लिए। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.